मूर्वी में जो हादसा हुआ उससे पूरा देश हिला हुआ है वहां के न्यूज देखके इतने लोग मासूम लोग मारे गए मासुम बच्चे मरे गए उसको देखके पूरा देश हिला हुआ है, पिछले दो दिन में जो तत्थे सामने आए हैं उससे ये साफ हो जा रहा है कि ये आध्सा नहीं हत्या है, मूरुभी में जो डेढ़ सो लोग मारे गए, मासुम बच्चे मारे गए, ये हत्सा नहीं है, ये ह nibे पाइं जो डेर सो लोगम कि वज़े से गुजहात के मोरभी में नदी सो लोगों की जान गई है मासों बचों की जान गई है मैं डेड़ सो लोगों और मासूम बच्चों के खत्यारे नेताओं और उनकी सरकार से पांच सवाल पूछने जाता हूं, पांच सवाल, भारतिय जिन्ता पार्टी से मेरा पहला सवाल है, कि मोर्भी में जो पुल टूटा, उसके पुनर निर्मान का ठेका, एक घड़ी बनाने क्यों दिया गया, एक ऐसी कमपनी को जिसने कभी सिविक वर्क ने किये, पुल कोई नी बनाया, उस तरह का कोई काम नी करती थी, सिर्फ घड़ी बनाने का एक्स्पिरेंस रखने वाली कमपनी को पुल के पुलर निर्मान का ठेका दे दिया, ये भारतिय जिन्ता पार्टी जवाब दे कि ये क्यूं दिया गया, दूसरा कि इतना बड़ा काम और इतना महत्पून काम, इतना सेंसिटिव काम, और उसका thेका ऐसी पुल के दिया गया, जो घड़ी बनाने वाली थी, वो तो किया ही किया, लेकिन बिना टेंडर के ठेका दिया गया, मोरवी के पुल के पुनर निर्मान का ठेका बिना टेंडर के दिया गया एक गैर अनुभवी कमपनी को बिना टेंडर के ठेका क्यों दिया गया भारतिये जनता पार्टी के नेता जवाब दे इस बात का भारतिय जन्ता पार्टी की गुजराश सरकार जवाबदेस बातका की बिना टेंडर के ठेका क्यों दिया गया मुर भी पुल के पुनर निर्मान का। फिर जो डॉक्लमेंट सामने आये हैं, उन से समझ में आता है कि ये पुल के पुलनर इर्मान का काम आट महीने में पूरा महना था, लेकिन किस जल्दबाजी में, कौन सी ऐसी जल्दबाजी थी जिसकी वजह से ये आठ महीने का काम पाँच महीने में लिपा-कुत्ती करके यह मेरा तीसरा सवाल है कि आज महीने का काम पांच महीने में लिपाकूति करके पुल क्यूं खोल दिया गया चौता सवाल मेरा यह है कि भारतिये जनता पार्टी बताए कि यह जो कंपनी घड़ी बनाने वाली जिसको बिना अनुभव के ठेका दिया गया इस से भारतिये जनता पार्टी ने कितना चंदा लिया है भारतिय जनता पार्टी ने इस कंपनी से कितना चंदा लिया है भारतिय जनता पार्टी ने इसके मालिकों से कितना चंदा लिया है और इस कंपनी के मालिकों की बीजेपी के किन किन निताओं से नजदी की है भारतिय जन्ता पार्टी इस बात का खुलाशा करे कि मोरभी में जो डेड़ सो लोगों की हत्या हुई उस हत्या के पीछे भारतिय जन्ता पार्टी को कितना चन्दा मिला है ये बात भारतिय जन्ता पार्टी बता है और पाँच्वा सवाल मेरा ये है कि इतने बड़े हादसे और पूरे देश में पूरी दुनिया में ये मुद्दा उठ रहा है इतने बड़े हादसे के बावजूब जो F.I.R. दर्ज की गई है उसमें उस कंपनी और उसके मालिकों का नाम तक नहीं है सिक्यूर्टी गार्ड नीचे के करमचारी मजदूर इन लोगों के खिलाब F.I.R. की गई है कंपनी के मालिक के खिलाब F.I.R. नहीं की गई है वहाँ के security guard और वहाँ के मजदूरों के खिलाफ वहाँ के छोटे करमचारियों के खिलाफ F.I.R की गई है किसका दवाब है किसके दवाब में company के मालिकों और company के खिलाफ F.I.R नहीं की गई इन पांच सवालों के जवाब भारती जंता पार्टी को देने होगे ये डेड़ सो लोगों की मौत हादसे में नहीं हुई हत्या में हुई है मैं फिर से इस बात को दोराने चाहता हूँ तैंक यू अब आप देख रहे हैं कि किस तरह से भारती जंता पार्टी के कारणाहों की वज़े से भारती जंता पार्टी की घंष्टा चाहर के वजए से पूरे निच्टकाने केकर भष्च्टो करना थ हो हुआ है कि को देश मी सवाल कुषाय जा रहे कि मेरे पास निया है इस लगतार बढ़ रहा है असल में कारण क्या है कि अरसाथ सेंस्टी भी देखते हो असल कारण सब को पता है अभी साफ सफाई ठीक से करा दो धुर्वी बंद हो जाएगी और इवी वहकत इस तरे के लाए गए है उससे नीचे आ रहा है कारबन सबसे पहले तो भारतिय जनता पार्टी अब चुनाव से पहले किस मुंख से चुनाव में जाएगी इन पांचों सवालों को गुजरात का एक एक आदमी पूछेगा कि देड़ सो लोगों की हत्या क्यों कराई भारतिय जनता पार्टी के निताओं है मासूम बच्चों की हत्या क्यों कराई भारतिय जनता पार्टी के निताओं है इनको लग रहा है ये गैंगेश्टिल की चिप्ठियों से इस तरह के चुनाव से पहले गिये गए कि उससे च के आगे और के आगे